नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है apna Study Lecture YouTube channel में। तो दोस्तों एक बार फिर हाजिर हम आपके साथ एक नए और बहुत ही शानदार वीडियो लेकर, यानी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में बात करेंगे, जैसा कि आपने वीडियो को क्लिक किया है इसका मतलब यही है कि आपका भी बैंक अकाउंट है। अगर बैंक अकाउंट है तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए। अगर आप सतर्क नहीं हुए तो निश्चित रूप से आपके साथ भी फ्रॉड हो सकता है, आपके भी बैंक अकाउंट से पैसे काटे जा सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल के साथ समझाऊंगा कि किस प्रकार से सिम क्लोनिंग करके आपके अकाउंट से पैसे काटे जा रहे हैं, यानी आपको बिना O.T.P बताए भी आपके अकाउंट से पैसे काटे जा रहे हैं, यानी कैसे ये फ्रॉड हो रहा है इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ जानकारी देंगे। साथ ही साथ आपको क्या करना चाहिए अगर आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाता है और फ्रॉड होने से बचने के लिए आपको क्या-क्या जानकारी चाहिए, इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल के साथ समझाएंगे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये वीडियो मैं रात को दो बजे बना रहा हूँ आपके लिए, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और इसी प्रकार का मैं वीडियो आपको प्रोवाइड करता रहता हूं। इसलिए आपका मन में अगर कोई भी प्रश्न है जो भी आप जानना चाहते हैं, जिस आ, मैटर पर भी जाना चाहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उस पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही साथ नीचे एक लिंक मिलेगी जिसमें आपको नए चैनल का, यूट्यूब का नया चैनल है, जिसमें मैं बहुत सारे खेतों से संबंधित क्षेत्रफल यानी hectare, कच्चा bigha, पक्का bigha क्या होता है, एकड़ क्या होता है, hectare को किस प्रकार bigha में कन्वर्ट करने, इससे हमने बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड किया है। तो जो कि मनुस्था नाम का, मनुस्था लेक्चर्स नाम का चैनल है, इसको आपको सब्सक्राइब करना है और उस पर वीडियो जाके वीडियो देखना है। बहुत सारी चीज़ें हमने कवर कर रखी हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करेंगे कि किस प्रकार से फ्रॉड हो रहा है। सबसे पहले बात करते हैं सिम क्लोनिंग की। क्या है सिम क्लोनिंग? क्लोनिंग का मतलब होता है हूबहू प्रतिरूप तैयार करना। जैसे कि आपका अकाउंट है, आपका सिम है, आपका नंबर है, उसी सिम नंबर की एक दूसरी सिम तैयार करना। और इस तरह से फ्रॉड हो रहा है कि जैसे कि आपके पास कॉल आएगी, ठीक है, आपके पास क्या आएगी, कॉल आएगी, आपको मैसेज आएंगे, आपको लिंक आएंगी, और उस पर अगर आप किसी गलती से भी क्लिक करते हैं, यानी मान लीजिए कॉल आ रही है, कॉल इतनी बार आएगी आपको परेशान कर दिया जाएगा। अब जैसे ही आप परेशान होकर मोबाइल को स्विच ऑफ करते हैं, उसी समय O.T.P भेजा जाएगा और सिम बंद होने के कारण O.T.P आपके सिम में ना आके उन हैंकर के सिम पे आ जाएगा और उसी सिम के थ्रू यानी उसी O.T.P के थ्रू आपके बैंक को एक्सेस कर लिया जाएगा। यानी आपको बैंक से, आपके बैंक में जो भी अकाउंट है, अमाउंट है, उसको ट्रांसफ़र कर लिया जाएगा। हाल ही फिलहाल में जो घटना घटी है, पचास लाख की फिरौती हुई है, जिसमें से इसी प्रकार उनके साथ हुआ है कि उनके पास लगभग सात बजे से साढ़े आठ बजे के बीच में कम से कम पचासों कॉल आई और पचासों कॉल करने के बाद वहाँ पे उन्होंने कई बार रिसीव किया भी, रिसीव करने के बाद उधर से आवाज़ नहीं आती है। इसी सब समस्या से परेशान होकर उन्होंने मोबाइल को क्या कर लिया, स्विच ऑफ कर लिया। जैसे ही स्विच ऑफ किया उसी समय लगभग पचास लाख यानी दस दस लाख पाँच पाँच लाख रुपए करके कई एक अमाउंट को कई अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लिया गया।
तो फ्रेंड्स, सिम क्लोनिंग के थ्रू सबसे पहले आपको क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। पहली बात तो दो सिम रखनी है। दो सिम किस लिए? क्योंकि एक सिम से जिसमें आपका मोबाइल नंबर है जो कि आपका आधार से जुड़ा हुआ है और आपका बैंक से जुड़ा हुआ है, तो आधार से जुड़े हुए और जो कि आपका बैंक से जुड़े हुए नंबर को किसी भी अन्य व्यक्ति या किसी जिसे आप नहीं जानते हैं उस पर कॉल कभी ना करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आप कॉल करते हैं तो उसका पूरा डाटा, पूरा एक्सेस वो किसी तरह से भी आपका हैक कर सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि किसी भी प्रकार का O.T.P, कोई भी लिंक, कोई भी मोबाइल ऐप, जैसा कि आप एंड्रॉयड मोबाइल चलाते हैं तो बहुत सारे ऐप आप इंस्टॉल करते हैं। ऐप इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर ही मांगा जाता है। यह मोबाइल नंबर अगर आप उस ऐप में डालते हैं तो उस मोबाइल नंबर को एक्सेस कर लिया जाएगा, यानी जो भी फ्रॉड करने वाला व्यक्ति है उसके थ्रू आपके बहुत सारे लुभावने ऐप इस समय चल रहे हैं। जैसा कि आपने देखा भी होगा कि किस प्रकार से आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे ऐप हैं जिसमें आपको क्या करता है, एक्सरे के थ्रू पूरे बॉडी को स्कैन कराया जाता है। तो इस तरह लुभावने ऐप के पीछे ना भागें, अदरवाइज आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। किसी भी प्रकार का पिन और बशर्ते आप अपने एटीएम का पिन किसी कागज़ में या मोबाइल में ना रखें। मोबाइल के आ, किसी भी बैंक, जैसा कि आपके पास एटीएम है या पासबुक है, तो ये सबकी फ़ोटो कॉपी जो है आप अपने मोबाइल में ना रखें। मोबाइल खो भी जाता है और मोबाइल खो खो जाने के बाद भी वहाँ पे आपका आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। ठीक है, तो किसी प्रकार का मैसेज, किसी प्रकार का लिंक, किसी प्रकार का ईमेल आती है तो उस पर आपको ध्यान नहीं रखना है। ठीक है, अगर कोई भी फ्रॉड आपके साथ हो भी जाता है तो कम से कम 24 घंटे के अंतर्गत ही आपको पुलिस को इन्फॉर्म करना होगा। ठीक है, अपने खाते को बैंक को जो कि लॉक करवाना होगा। ठीक है, बैंक को यानी खाते को लॉक कराना है। आपका कोई ऑनलाइन बैंकिंग कर रहे हैं तो उसमें भी आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात और ये ध्यान रखना है कि कभी भी ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो आपको क्या करना है कि अपने डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का पूरा डिटेल उसमें नहीं डालना है। बशर्ते आपको ये ध्यान रखना है कि कैश ऑन डिलीवरी लेने की कोशिश करें, क्योंकि बहुत सारी ई कॉमर्स कंपनियाँ जो हैं वो रजिस्टर्ड नहीं है, फेक रजिस्टर्ड है, जो कि फेक वेबसाइट पे बनाई गई हैं। और इसके थ्रू क्या होता है कि आपके साथ आपके एटीएम का या आपके डेबिट कार्ड का पूरा एक्सेस, पूरी जानकारी वो अपने अंदर ले लेते हैं और उसी के तरह आपके साथ ऑनलाइन ही आपको फ्रॉड किया जा सकता है। तो ये ज़रूर ध्यान रखें। और एटीएम का इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो उसके सीवीवी नंबर को कभी भी आप उसके पीछे ना रखें, यानी सीवीवी नंबर जो आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, इस सीवीवी नंबर को आपको क्या करना है, डिलीट करना है या आप उसको मिटा दें, क्योंकि सीवीवी नंबर को आप याद भी रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको सीवीवी नंबर को याद रखना है। अगर इंडिया में बात की जाए तो यहाँ पे आपका जो सीवीवी इस्तेमाल किया जाता है इसका मतलब होता है कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। सीवीवी का फुल फॉर्म होता है कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू, और ये अमेरिका में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अमेरिका में कोई O.T.P का सिस्टम नहीं है, इंडिया में ही O.T.P का सिस्टम है कि O.T.P one time password. ठीक है, तो इस तरह से इससे आपको बचना है। धोखाधड़ी से अगर बचना है तो आपको आधार नंबर या मोबाइल से लिंक अकाउंट को जो नंबर है वो किसी को नहीं देना है, ठीक है। तो और सबसे बात की जाए कि जो सिम क्लोनिंग होती है, सिम क्लोनिंग के थ्रू जैसे कि अगर देखा जाए तो आपके नाम की बहुत सारी सिमें, जैसे कि आप अभी आप इस्तेमाल कर रहे हैं जो सिम, अगर ये बंद हो जाए तो एक महीने बाद इसी नंबर का दूसरा सिम चालू हो जाता है, ठीक है। नंबर वही होगा लेकिन लोकेशन कोई और हो जाएगी। तो इसी तरह से आपके पूरे एक्सेस को लिया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत सरकारी कामकाज के लिए, जैसे कि आपको कोई राशन कार्ड का हो गया या कोई ऐसे लुभावने प्रशासन की तरफ से ना होके फेक लोग आते हैं, आपको बताते हैं कि आपका लोन माफ़ करा देंगे, आप अपना आधार कार्ड दे दीजिए, आपका बैंक पासबुक दे दीजिए। तो पूरा डाटा जब आप उनको प्रोवाइड कर देते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें जानकारी नहीं है, अगर गांव में आते हैं कोई सरकारी योजना के नाम पर लोगों से बहुत सारे डाटा ले जाते हैं और ये डाटा ले जाके बड़ी-बड़ी कंपनियों को देते हैं और बड़ी-बड़ी कंपनियाँ क्या करती हैं, ये सब डाटा आपका कलेक्शन करके आपके पास ही कॉल करती हैं। क्योंकि अगर ये सब बार बार करता है तो लोग क्या होते हैं, परेशान होते हैं। अगर एक स्थिति ऐसी आती है कि मान लो बार बार आपको परेशान किया जा रहा है तो आप क्या करेंगे, मोबाइल को बंद कर देंगे। जैसे मोबाइल बंद करते हैं आप उससे आपके ऊपर एक O.T.P भेजेगा और O.T.P आपके मोबाइल में नहीं आएगा क्योंकि आपका मोबाइल बंद है, जस्ट उनके मोबाइल में आ जाएगा, क्योंकि वही नंबर की सिम उन्होंने स्टार्ट कर रखी है, चालू कर रखी है। तो वहाँ पे अगर O.T.P आ गया तो वो आपके अकाउंट को एक्सेस कर पाएंगे, यानी आपको अकाउंट को चला पाएंगे, तो आपके अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये चीज़ जो बहुत आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। और एटीएम में पिन जो डालते हैं आप, उसको भी ध्यान रखनी है, क्योंकि ऑनलाइन या आप एटीएम पे जाते हैं तो वहाँ पे हिडन कैमरा लगे होते हैं, यानी ऐसे कैमरे लगा दिए जाते हैं जिसमें आपका O.T.P नंबर या आपका जो पिन नंबर होता है वो आप देख सकें, ठीक है। वो हिडन कैमरा आपको नहीं दिखेगा, वहाँ पे लगा होता है। तो जब भी आप एटीएम पे जाएँ तो अपने हाथ से छुपा के रखें, एटीएम का जो ये पिन होता है इसको अच्छे से डालें छुपा के, नहीं तो वो हिडन कैमरा में आपके पूरे रिकॉर्ड कर लेंगे और आपका किसी भी तरह से अगर एटीएम उन्होंने ले लिया, क्योंकि वो ये काम कर ही रहे हैं, तो किसी तरह से आदमी को यहाँ पे जाल बिछाए हुए हैं, उस जाल में आप कभी न कभी फंस जाओगे और फंसने के बाद आपके अकाउंट से पैसे निकाल लिए जाएंगे, आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो ये ज़रूर ध्यान रखें, जब भी आप एटीएम का इस्तेमाल करें उसमें आप अपने पिन को ज़रूर से ज़रूर इस तरह से छुपा के रखें ताकि उन्हें पता न चले किसी भी प्रकार से, ठीक है। और अगर बात की जाए एटीएम की, तो यहाँ पे एटीएम का जो आप अगर ऑनलाइन जाते हैं शॉपिंग करने तो वहाँ पे ऑनलाइन या किसी मॉल में जाते हैं तो वहाँ पे आप अपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड को किसी को भी स्वीप करने के लिए ना दें, वहाँ पे ना दें, क्योंकि वो आपकी आ, किसी भी तरह से आपका फ़ोटो उसकी खींच सकता है, निकाल सकता है। और अगर बात किया जाए तो चाइना में चाइना में इसके कम से कम 200 से 300 रुपये में आपको फ्री एटीएम मिल जाएंगे जिसमें से आपका पूरा डिटेल वो बनवा सकते हैं और उसको बनवाने के बाद आपके जो कि एटीएम या आपका क्रेडिट कार्ड है उसका इस्तेमाल करके आपके साथ इस तरह से भी फ्रॉड हो सकता है। तो ये साइबर क्राइम से आपको बचना है और इसको बचने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको किसी भी प्रकार से किसी भी व्यक्ति को अपना O.T.P नहीं बताना है और अपने मोबाइल को कभी भी बंद नहीं करना है। किसी भी कॉल आती है, कितनी भी बार भी कॉल आती है, आपको सिम को यानी आपको मोबाइल को स्विच ऑफ नहीं करना है। दूसरा बात, अगर किसी प्रकार का अपराध आपके साथ हो सक हो जाता है तो उस समय आपको टाइम और डेट ज़रूर याद रखनी है और उसको नोट कर लेना है और इस कुछ सबूत यानी जो भी आपके पास समय उस समय उपस्थित हों उसको तत्काल पुलिस को प्रोवाइड कराएं और वहाँ पे उसका एफआईआर दर्ज ज़रूर कराएं। ठीक है फ्रेंड्स, और अगर वहाँ पे भी मान लीजिए पुलिस भी नहीं आपकी मदद कर रहे हैं तो ऊपर जाएं, अदर अधिकारी से भी बात करें, क्योंकि इस तरह से फ्रॉड होने से बचने के लिए आपको सजग होना ज़रूरी है। ठीक है फ्रेंड, तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि किसी भी प्रकार का किसी भी प्रकार का अगर कोई आपको फ़ोन कॉल आता है या कोई भी O.T.P आता है तो यहाँ पे अगर समझें तो किसी का न दें, क्योंकि कोई भी बैंक हो, कोई भी आपका ऑनलाइन, जैसा कि आपने देखा होगा फ़ोन पे है, अमेज़ोन है, तो ये सब चीज़ें जो हैं वहाँ पे आपसे कोई भी O.T.P नहीं मांगता है। तो इस चीज़ें से बचने के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि किसी भी व्यक्ति को कोई भी O.T.P आपको नहीं देना है। मोबाइल को किसी भी हालत में आपको स्विच ऑफ नहीं करना है। दूसरी बात, आपको अपने मोबाइल से जिसमें आपका बैंक अकाउंट ऐड है, आप उस बैंक अकाउंट नंबर से आपको या आधार नंबर जुड़ा हुआ है उससे किसी भी व्यक्ति को कॉल ना करें। जिसे आप जानते हैं उसे ही कॉल करें, अनजान व्यक्ति को उस नंबर से कॉल कभी मत करें। इसलिए आप दो सिम रखें, एक जिसमें आपका बैंक अकाउंट नहीं लिंक है उससे आप किसी से भी बात कर सकते हैं, बशर्ते जिससे आपका मोबाइल नंबर से जो भी बैंक या आधार कार्ड नंबर जुड़ा हुआ है उससे आप किसी भी अनजान व्यक्ति से बात ना करें। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।